वेलकम तो स्पीसेटी पॉइंट स्वागत है आपका आपके अपने परिवार स्पीसेटी पॉइंट में मैं सुनूं और सब्सक्राइब करता हूं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजेगा और अगर आप चैनल पर नए हैं अ स्पीसेटी पांट पर बिल्कुल फ्री में उपलब्त कराई जाती है रोज रात समेस्टर फर्स्ट यानि की स्थी समेस्टर फर्स्ट के क्लास होती है तो आप लोग लाइब आना ना भूले ठीक है मित्रों अब बात कर लेते हैं आज के इंपॉर्टेंट टापिक पर कि आप सभी लोग अपनी अपनी इंवर्सिटी के वेब साइट पर चेक कर लेजिए वहां पर अपडेट आ गया होगा कि आपका पेपर जो है पेपर पैटरन किस प्रकार से होना वाला है जो नभी इंतम पाट करम लागू हुआ है हाल ही में आप सभी की इंवर्सिटी में जो भी इंवर्सिटी नभी इंतम पाट करम के नुसार अपना सिलेबस लागू कर चुकी है उनमें जो पेपर पैटरन होने वाला है वो रिटन होने वाला है और सभी इंवर्सिटी ने अपना अपडेट दे दिया है कि किस प्रकार के प्रस्ण आएंगे और कितने पेपर हो चलिए बात करते हैं डाक्टर रामनोहन लोहिया अवाद इन्वर्सिटी उत्तर प्रदेश की ठीक है इसमें इन्होंने क्या उगत कराया है इन्होंने बताने का प्रियास किया है कि राश्टिय सिच्छा नीटी राश्टिय सिच्छा नीट 2020 के प्रफधानों के करम में असनात इन्वर्सिटी पर आप सभी के इन्वर्सिटी के विबसाइट पर मिल जाएगा ठीक है तो आप सभी लोग वहां से देख लीजिए चलिए बात करते हैं इंपॉर्टन टॉपिक की जो राश्टिय सिच्छा नीट है 2020 के प्रफधानों के करम में प्रफधान जो लागू के गए हैं पर्फम समेश्टर के तो हजार 21 और 22 के संदर में अब उन्होंने अवगत क्या कराया है कि किस परकार के प्रस्ण का पर रूप होगा और परिच्छा समंदी बेवस्था किस परकार से होगी और आपको किन किन्यमों का पालन करना है ठीक है चलिए बात कर लेते हैं गुप मैंशने से होगी घो फरकार प्रकांव समयंजार अ होगी वह कितनें ऑंको की होगी वो सवूंगे की होगी यानि कि आपकी जो तीन मुख सम्दोन परियोगिक कार की परिच्षब हो और परियोगिक परिच्छा भीएश शॉत की होगी चलिए उअब आगे बात करते हैं आपके जो विसें हैं धीक यह सब परियोगिक है touches कि परियोस के करेंगे आपके पेपर की बात करते हैं कि किस प्रकार के प्रसंद जो है आपके पेपर में आने हैं ठीक है चलिए जो इंपॉर्टन बात है यहां पर लिखी हुई है और साफ तोर पर आप सभी लोग ध्यान से समझ लीजेगा वीडियो पूरा देखिएगा तभी आपके समझ में आएगा हैं उनकी परिच्छा होनी है वह 55 आंकों की होगी यानिकि 25 नंबर बातकरते हैं या परिज्छा परिछा या परिच्छा पर्थम समेस्टर के अंत में विस्विद्वालेदारा निर्धारित समय सार्णी के अनुकरम में विस्विद्वालेदारा प्रदान की जाने वाले मुद्रित प्रसंपत्र के माध्यम से संपन करानी होगी ठीक है जो विस्विद्वालेदारा आपका प्रसंप tangible 10.25 होंगे पाट्चीन होगे दूसरी बात इस परिफ्षा के लिए जो प्रसंतत्र का परूप होगा यानि इस परिच्छा के लिए जो प्रसंद का परोफ होगा वो क्या होगा वो आपका होगा प्रतेग विसे के प्रसंद पत्र के लिए अधिक्तम निर्धारित अंक कितने होंगे 25 अंक होंगे जो प्रतेग विसे के प्रसंद पत्र के लिए जो अंक निर्धारित होंगे वो 75 ह होंगे कितने होंगे 75 प्रतेक्सेट्स्थ के लिए परिंधारी जो को मिलेगा प्रसनपत्र करने language में प्रिंट होगा अब आप बात करते हैं जो आप सब के मन में संका बनी हुई थी और यह दिक्कते सभी के पास थी तो यह आप समझ लीजेगा मैंने model paper मैंने आपको बता दिया था लेकिन वहां पर मैंने आपको 50 नंबर बताया था जो आपका paper होगा वह 50 नंबर का होगा लेकिन इस बार जो आपका paper होना है वह 75 नंबर का होगा और 25 नंबर आपके practical होगी 25 नंबर क्या होगे practical होगे ठीक है मित्रो चलिए अब देख लेते हैं कि किस प्रकार से प्रसंद आएंगे आपके paper में देखे आपका जो प्रसंद पत्र है वह तीन खंड में विभाजित होगा तीन कंड में विभाजित होगा सेक्शन ए यानि कंड और सेक्शन boyfriend 5 यानि की खंड स सा तीन हंड में विभाजित होगे बात करते हैं कि आखिर में ये स्कीन साट देलना चाहते हैं तो आप यहां से इसकीन साथ इसका ले लीजिए चल्दी से आप लोग इसकीन साथ ले लीजिए और यह मैं आपको टेलीगराम पर भी उपलब्द करा दूँगा चलिए नमबर का आएगा और उसको आपको 50 words में लिखने हैं ठीक है यह सेक्शन A की बात हो गई सेक्शन B की बात करते हैं याcolor की बात करते हैं कंडबं में 8 प्रस्न होंगे 8 स्याव के आपके आपण प्रस्न होंगे जिन में से 5 प्रस्नों का उत्तर आप को देना है जिनमें से पांच प्रस्णों का उत्तर देना है और प्रतेग प्रस्ण के लिए आपको मिलेंगे साथ नंबर प्रतेग के लिए साथ नंबर मिलेंगे और इनका जो अंसर है आपको वो 200 सब्दों में लिखना है कितने सब्दों में 200 मुद्धित होंगे यानि चार प्रस्ण इसमें पूछे जाएंगे जिन में से दो का उत्तर देना है और कितने सब्दों में 500 सब्दों में और जिसके लिए प्रते question के लिए आपको 10 number मिलने हैं ठीक है मित्रों तो यह सारी बाते थी आपके paper pattern की बारे में एक बार मैं फिर से repeat कर दूँ आपका जो paper pattern है वो लिखी तो होने वाला है और लिखित में आपका paper जो है यानि आपके प्रस्म जो आएंगे तीन section में आएंगे A, B और C, A में पूछा जाएगा very short answer type question, B में short answer type और C में long answer type question यानि अतलग उत्रिय प्रस्म लग उत्रिय प्रस्म और दीर उत्रिय प्रस्म ठीक है इस प्रकार से प्रस्म पूछे जाएंगे जो आपका अतलग उत्रिय प्रस्म होगा यानि section A जो होगा उसमें आपके 10 question होंगे और 2 number के होंगे और जो section B आपका है उसमें 5 प्रस्म होंगे और जो 7 number के होंगे और section C में आपके 2 प्रस्म होंगे जो 10 number के होंगे ठीक है और इनका answer आपको A section की बात की जाए तो 50 word में B section की बात की जाए तो 200 word में और C section में 500 word में आपको इसका answer write करना है ठीक है मित्रों तो आप सभी लोग इस जानकारी से सहमत हो गए होंगे तो आप लोग comment करके ज़रूर बताईएगा और एक बार अपनी university की website पर जाकर confirm कर लिजिए वहाँ पर update प्रस्ण पत्र को लेकर आ गया होगा ठीक है और जिनके भी university में अभी MCQ type प्रस्ण होने है उनका भी 100% आएगा 100 number का आएगा ठीक है मित्रों चलिए आज की class यहीं पर समखत होती है मिलते हैं किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए जाये हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लेज वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा